Hello friend, welcome back to my channel. Friend, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को ब्लाउज के बैक नेक में डिज़ाइन शेयर करूंगी बड़े ही आसान तरीके से। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, स्किप करके बिल्कुल मत देखिएगा। तो इसी के साथ वीडियो को शुरू करते हैं। इसकी लंबाई यहाँ पे सोलह इंच लिए हैं, इसमें हम एक इंच मार्जिन रखे हैं। तो यहाँ से कंधा सात इंच पे रखे हैं और उसके बाद यहाँ से आर्म होल साढ़े सात इंच पे, उसके बाद यहाँ से सीने का निशान लगाएंगे। तो सीना है उनतालीस इंच, उनतालीस का चौथा हिस्सा पौने दस, पौने दस पे इंच निशान लगाएंगे। उसके बाद यहाँ से दो इंच मार्जिन रखेंगे। उसके बाद यहाँ पर कमर है साढ़े बत्तीस इंच, तो साढ़े बत्तीस का चौथाई हिस्सा आठ इंच एक पॉइंट, उसके बाद एक इंच डॉट का और उसके बाद दो इंच मार्जिन लिए हैं। उसके बाद इस निशान को इस तरह से सीधा कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से यहाँ से हम इस तरह से गोलाई चेक करेंगे आर्म होल का। तो यहाँ पे आर्म होल है साढ़े आठ इंच, तो यहाँ पे साढ़े आठ इंच तैयार है, हाफ इंच सिलाई मार्जिन लेके। उसके बाद यहाँ से गले की चौड़ाई रखेंगे, तो गले की चौड़ाई चार इंच पे रखेंगे, लंबाई यहाँ से साढ़े बारह इंच पे रखेंगे इस तरह से। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से निशान लगा देंगे। उसके बाद यहाँ से यहाँ से गले की चौड़ाई नीचे से भी चार इंच पे रखेंगे। उसके बाद सीधा निशान मिला देंगे, इस तरह से एक बॉक्स बना लेंगे। उसके बाद यहाँ से बोट नेक बनाएंगे, तो यहाँ पर हम साढ़े पाँच इंच पे निशान लगाएंगे इस तरह से। इस निशान को इस तरह से सीधा कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से गोलाई का शेप दे देना है। उसके बाद यहाँ से हम जो डिज़ाइन बनाएंगे गले में उसका यहाँ पे इस तरह से शेप दे देंगे। तो यहाँ पे इस तरह से निशान लगा लेना। उसके बाद यहाँ से इस तरह से इस साइड भी इस तरह से निशान लगा लेना है। तो यहाँ पर इस तरह से डिज़ाइन का जो निशान है वो कंप्लीट हो गया। इसको हम इस तरह से कटिंग कर देंगे। तो फ्रेंड, मेरी वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करके अपने फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।
तो यहाँ पे कटिंग कर लिए हैं। उसके बाद इसको हम इस तरह से खोल के देखेंगे कि इसका गले का शेप कैसा आया है। तो यहाँ पर इस तरह से खोल के देख लिए तो यहाँ पे देख सकते हैं कितना अच्छा ये लुक आया है। उसके बाद इसको हम फिर इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ पर इस तरह से एक बराबर से फोल्ड कर लेना है इस तरह से। उसके बाद मेन कपड़े पे कटिंग करेंगे तो उसके लिए हम इस तरह से इसको बराबर करके उसके बाद मेन कपड़ा लेंगे इसका। तो यहाँ पर ये मेन कपड़ा है, इसको भी हम इस तरह से बराबर कर लेंगे। तो यहाँ पर पहले से हम काट के रखे थे इसको, उसके बाद उस पर हम जो अस्तर की कटिंग किए हैं उसको हम इस तरह से इस पर रखेंगे। इसको पहले सेट कर लेंगे अच्छे से। बहुत ही हल्का कपड़ा है तो इसको आप पिनअप भी कर सकते हैं, लेकिन हम इस तरह से इसको एक बराबर कर लेंगे। उसके बाद इसके ऊपर अस्तर को रख लेंगे। तो यहाँ पे अस्तर को रख लिए, उसके बाद इसको हम इस तरह से कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर पहले हम इस तरह से गले के तरफ से कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर हल्का हल्का कपड़ा छोड़ते हुए उसके बाद हमको कटिंग कर लेना है इस तरह से। तो यहाँ से इस तरह सीधा इस ये वाला भी काटेंगे जो हम निशान लगाए थे, इसको भी इस तरह से अलग कर लेना है। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, स्किप करके बिल्कुल मत देखिएगा, तभी आप लोग को आसान तरीके से पता चलेगा कि बैक नेक में डिज़ाइन कैसे बनाया जाता है। यहाँ पे एक पार्ट कटिंग कर लिए हैं, अब यहाँ पे ये दूसरा पार्ट कटिंग करेंगे। तो इसको भी इस तरह से थोड़ा एक्स्ट्रा कपड़ा लेते हुए हम कटिंग करेंगे। उसके बाद अब इसकी stitching करेंगे। तो यहाँ पर इसको इस तरह से रखेंगे और उसके बाद इसके ऊपर अस्तर को रखेंगे। तो यहाँ पर इस तरह से रख के नीचे किनारे पे सिलाई लगाएंगे। जितना हम सिलाई मार्जिन लिए हैं उतना हम इस पे सेट करके उसके बाद सिलाई मार्जिन लेके नीचे सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर इस तरह से कपड़े को बराबर करते जाना है, उसके बाद सिलाई लगाते जाना है। तो यहाँ पे सिलाई लगा लिए हैं। उसके बाद इसको हम इस तरह से पलट लेंगे। पलट के एक बार अस्तर पे ऊपर से सिलाई लगा लेंगे यहाँ पे इस तरह से। तो यहाँ पे अस्तर पे सिलाई लगा ली है। उसके बाद इसको हम इस तरह से पलट लेंगे। उसके बाद पलटने के बाद ऊपर से एक बूट की सिलाई फिनिशिंग के साथ लगा लेना है। तो यहाँ पे सिलाई लगा लिए हैं। उसके बाद यहाँ पर इसको इस तरह से पलट लेंगे। उसके बाद यहाँ पर किनारे किनारे कच्ची सिलाई लगा लेना है। इस तरह से कपड़े को सही करते जाना है और सिलाई लगाते जाना है।
तो यहाँ पे हम सिलाई लगा लिए हैं। उसके बाद इसको हम इस तरह से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम काट के निकाल देंगे। तो यहाँ पे एक्स्ट्रा कपड़ा काट के निकाल दिए। तो यहाँ पे देखिए कितने फिनिशिंग के साथ ये तैयार हुआ है, एकदम एक बराबर है। उसके बाद अब हम दूसरा पार्ट तैयार करेंगे। तो यहाँ पर ये हमारा दूसरा पार्ट है। तो अब इसको हम इस तरह से रखेंगे। उसके बाद किनारे किनारे सिलाई कच्ची लगाते जाएंगे। तो इस तरह से सेट करते जाना है और सिलाई लगाते जाना है एकदम फिनिशिंग के साथ कच्ची सिलाई। तो यहाँ पे हम सिलाई लगा लिए हैं। इसी तरह से दूसरा पार्ट भी तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे हम दूसरे पार्ट में भी सिलाई लगा लिए हैं और जो एक्स्ट्रा कपड़ा था उसको हम काट के निकाल लिए हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये कितना अच्छा से तैयार हुआ। अब इसमें हम पाइपिंग बनाएंगे। तो यहाँ पे हम पहले से डोरी पाइपिंग बना के रख लिए थे। उसके बाद अब यहाँ पर इस तरह से हम गले से लगाएंगे इसको। तो इस तरह से पाइपिंग को रख लेंगे और पूरे गले में लगाते जाएंगे। तो यहाँ पर गले में पाइपिंग लगा ली है। उसके बाद इसको हम इस तरह से यहाँ से जो एक्स्ट्रा है उसको हम इस तरह से काट के निकाल देंगे। उसके बाद हम यहाँ से इसको पाइपिंग को एक बार और पलट लेंगे। तो यहाँ से इस तरह से पलटेंगे, इस तरह से एक बार पलट के सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे गले में पाइपिंग बना लिए हैं। उसके बाद हम ये वाले पार्ट में अब पाइपिंग बनाएंगे। तो यहाँ पर इस तरह से इसको भी रखेंगे। उसके बाद यहाँ से पाइपिंग लगाते जाएंगे। तो इसी तरह से घुमाते जाना है। उसके बाद इसी तरह से पाइपिंग को लगाते जाना है।
उसके बाद यहाँ पर इस तरह से जब सेंटर पे पहुँचेंगे, इस तरह से निशान लगा लेंगे सेंटर पे। इससे क्या होता है कि हमको पता चल जाता है कि कहाँ से घुमाना है। तो इस नोक वाले पर इस तरह से निशान लगा लेंगे। उसके बाद यहाँ से इस तरह से घुमा के सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे सिलाई लगा ली है। उसके बाद यहाँ से जो एक्स्ट्रा पाइपिंग है उसको हम काट के निकाल देंगे। तो यहाँ पर इस तरह से, तो यहाँ पर इस तरह से काट के निकाल लिए हैं। उसके बाद यहाँ पे जो कोना है उस पर हम इस तरह से कट लगाएंगे। उसके बाद इसको हम इस तरह से पलट के ऊपर से सिलाई लगाते जाएंगे एक बूट की। इसी तरह से बराबर करते जाना है और फिनिशिंग के साथ सिलाई लगाते जाना है ऊपर से। तो यहाँ पे देखिए ये कॉर्नर है, कितना अच्छा से ये कोना बन गया है। तो यहाँ पर इस तरह से फिनिशिंग के साथ सिलाई लगाना है। तो यहाँ पर ऊपर से हम सिलाई लगा लिए हैं। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से काट के निकाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर ये देखिए कितने फिनिशिंग के साथ एक पार्ट तैयार हो गया। इसी तरह से हमें दूसरा पार्ट भी तैयार करना है। तो यहाँ पर इसमें भी इस तरह से पाइपिंग लगाएंगे। तो यहाँ पे दोनों पार्ट तैयार कर लिए हैं। उसके बाद अब हम यहाँ पे जॉइंट करेंगे इसमें इस तरह से। तो यहाँ पर इस तरह से यहाँ से बराबर कर लेंगे इस किनारे से। उसके बाद इसके ऊपर इस तरह से सिलाई लगाते जाएंगे। तो यहाँ से इस तरह से रखेंगे। उसके बाद यहाँ पे मार्जिन लेके उसके बाद यहाँ इसके ऊपर सिलाई लगाते जाना है। तो यहाँ पे सिलाई लगा लिए हैं। अब इसमें हम डबल सिलाई लगाएंगे। यहाँ पर पक्का करेंगे। उसके बाद इसको घुमा लेंगे। घुमा के यहाँ पे डबल सिलाई लगाएंगे।
तो यहाँ पे डबल सिलाई लगा ली है। अब उसके बाद दूसरा भी इसी तरह हमको ज्वाइंट कर लेना है। तो यहाँ से इसको भी बराबर करके रख लेंगे। यहाँ से ये वाला भी पार्ट इस तरह से ज्वाइंट कर लेंगे। तो एक पार्ट देखिए कितने फिनिशिंग के साथ ज्वाइंट हो गया। इसी तरह से दूसरा भी ज्वाइंट करेंगे। यहाँ पे इसको ऊपर की तरफ रखना है, नीचे की तरफ नहीं रखना है, क्योंकि पाइपिंग हमको ऊपर दिखाना है। तो इस तरह से यहाँ से हम नाप लेंगे। तो यहाँ से हमारा ढाई इंच और एक पॉइंट था, तो यहाँ पर भी इस तरह से ढाई इंच एक पॉइंट पर निशान लगाएंगे, क्योंकि हमारा एक बराबर होना चाहिए। तो यहाँ पर इस तरह से रखेंगे। उसके बाद इसमें भी डबल सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे इस तरह से पक्का कर लेना है। इसमें भी डबल सिलाई लगा ली है। उसके बाद इसको हमें इस तरह से निकाल लेना है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि ये डिज़ाइन कितना खूबसूरत बनके तैयार हुआ है। उसके बाद यहाँ पर इसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे हम फोल्ड कर लिए हैं। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से बराबर कर लेना है। उसके बाद बराबर करके तो इसमें हमें बैक में potli button लगाना है। तो उसके लिए हमको इस तरह से फोल्ड करके बराबर कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे सेंटर से, बीच के सेंटर से हम कट लगाएंगे। तो यहाँ पर इस तरह से पहले नाखून से निशान लगा लेंगे। उसके बाद यहाँ पर इसको इस तरह से करेंगे। उसके बाद यहाँ पे पता चल गया कि ये मेरा बीच का हिस्सा है। उसके बाद इसको इस तरह से फिर फोल्ड करेंगे। फोल्ड करके यहीं से हम कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे हम काट लिए हैं। उसके बाद यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। तो इसी तरह से दोनों में सिलाई लगा लेना। तो यहाँ पे हम दोनों में सिलाई लगा लिए हैं। उसके बाद यहाँ पर इसको हम धागा को काट के अलग कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से यहाँ पर potli button बनाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से potli button बनाएंगे। तो यहाँ पर इस तरह से हम दो इंच लंबा दो इंच चौड़ा कपड़ा काट लिए थे। उसके बाद यहाँ पर इसमें हम फॉर्म लिए, फॉर्म से हम potli button तैयार करेंगे। तो इस तरह से हम potli button तैयार कर लिए हैं। तो इसी तरह से जितना हमको यूज करना उतना हमको potli button तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर हम potli button तैयार कर लिए हैं। उसके बाद हम इस साइड इसमें हम जॉइंट करेंगे। तो इस तरह से रखते जाएंगे। उसके बाद हम इसमें लगाते जाएंगे इस तरह से। तो इसमें हम potli button जॉइंट कर लिए हैं। उसके बाद यहाँ पर इसमें हम इस तरह से जॉइंट करेंगे। तो यहाँ पे इस तरह से रख लेना है ऊपर से एक बराबर करते हुए। उसके बाद यहाँ पर फिनिशिंग के साथ ऊपर से एक बूट की सिलाई लगाते जाना है इस तरह से।
तो यहाँ पे हम सिलाई लगा लिए हैं। उसके बाद यहाँ पर इसमें हम एक सिलाई और लगाएंगे, डबल सिलाई। तो यहाँ पर डबल सिलाई लगा लिए हैं, इसमें हम डोरी भी लगा लिए हैं इस तरह से। तो फ्रेंड आज की एक बैक नेक डिज़ाइन आप लोग को कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। I hope ये वीडियो आप लोग को पसंद आया हो तो लाइक करिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.